Patna में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। बता दें कि यहां अज्ञात वाहन की चपेट में आने से दो बाइक सवार युवकों की मौके पर मौत हो गई। घटना पालीगंज अनुमंडल के सिगोड़ी थाना क्षेत्र के नरही गांव के पास की है। वहीं मृतक युवकों की पहचान नरही गांव के सुजान और विपिन कुमार के रूप में हुई है। ग्रामीणों की सूचना के बाद सिगोड़ी थाने की पुलिस ने मौके पर पहुंचकर दोनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए पालीगंज अनुमंडल अस्पताल भेजा।
ऐसा घटना जो है सामान लेने के लिए बाजार गया था, सरा था और उसी सामान लेने के लिए गया था, उसी समय आते वक्त एक्सीडेंट हो गया सर जी।
आप लोगों को इसकी जानकारी कैसे मिली?
हम लोग के सर जानकारी सुबह जानकारी हुआ सर, हम लोग खोज बीन भी किए लेकिन हम लोग को पता नहीं चला, लेकिन फिर सुबह हम लोग को पता चला तो हम लोग गए तो देखे कि घटना स्थल पर ही सर मौत है।
ओ, ब- अति सरकार की तरफ से किस तरह का कोई मुआवजा मिला है क्या?
नहीं सर।
क्या मांग है आपकी?
सर मुआवजा की मांग है सर, जो सरकार से बने सर हमारे मदद का सर, गरीब आदमी से हैं।
पुलिस का कहना है कि युवकों की मौत भारी वाहन की चपेट में आने से हुई है। फिलहाल पुलिस अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
सिगोड़ी नधरी के आगे दक्षिण तरफ किंजर रोड में रात्रि में आ रहा था किंजर से, अधिक रात्रि होगी, कुहासा का ज़्यादा था, कोई ट्रक पूरा कोला चकमा दिया जिससे चाट में गिर गया, दोनों मर गए। स्पॉट डेथ है दोनों।
कितने लोग? दो।
दो आदमी हैं।
दोनों का परिचय क्या है?
एक है नूरचक के, एक उनके रिलेशन है, ममेरा भाई पड़ते हैं जो रोहतास जिला के हैं।
तो वहीं बेगूसराय में भी तेज रफ्तार का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। यहां बीते 48 घंटों के अंदर अलग अलग सड़क हादसों में एक महिला सहित पांच लोगों की मौत हो गई, वहीं चार अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। बता दें कि पहली घटना बेगूसराय के जीरो माइल थाना क्षेत्र के पेट्रोल पंप के पास हुई, जहां दर्दनाक सड़क हादसे में एक महिला समेत दो की मौत हो गई, साथ ही तीन अन्य घायल हो गए, जिनका इलाज विभिन्न अस्पतालों में चल रहा है। बताया जा रहा है कि सभी लोग सिमरिया से गंगा स्नान कर ऑटो से वापस लौट रहे थे। इसी क्रम में सामने से आ रहे ट्रक और ऑटो में टक्कर हो गई।
मैं आ रहे थे बाएं साइड से और दाहिने से ट्रक आ रहे थे। ट्रक वाला जो हम इधर साइड में लिए ना, ट्रक वाला मारते आए बस निकलते बंद। ऑटो पर थे तो पांच आदमी थे, एक एक दो आदमी का मौत हुआ, एक एक भर्ती है हॉस्पिटल में।
कहाँ?
हम लोग सिमरिया से आ रहे थे गंगा स्नान करके, अंदर मधुबनी जिला के। ये सात बजे हुई है।
तो वहीं दूसरी घटना तेघड़ा थाना क्षेत्र के दुलारपुर गांव के निकट एनएच 28 की है, जहां एक तेज रफ्तार ट्रक ने बाइक सवार चाचा भतीजे को कुचल दिया। इस घटना में जहां भतीजे की मौके पर मौत हो गई, वहीं चाचा गंभीर रूप से घायल हो गया। बताया जा रहा है कि बछवारा थाना क्षेत्र के चिरैया टोल निवासी शिव जतन राय अपने भतीजे के साथ घर से तेघरा बाजार जा रहे थे। इसी दौरान दुलारपुर के निकट तेज रफ्तार से आ रहे ट्रक ने बाइक सवार दोनों को कुचल दिया। वहीं घायल का इलाज निजी अस्पताल में चल रहा है।
घटना घटा जो घर से निकला मोटरसाइकिल से तेघड़ा जा रहा था, दुलारपुर में मोटरसाइकिल से धक्का लग गया।
धक्का लगने से हुआ जे दो सवारी था, दोनों सवारी घायल हो गया, एगो स्पॉट मर्डर हो गया, एगो अस्पताल में भर्ती है।
वहीं तीसरी घटना मुफस्सिल थाना क्षेत्र के राजौरा की है, जहां दर्दनाक सड़क हादसे में पेड़ से टकराकर एक बाइक सवार युवक की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार राजौरा निवासी सुशील कुमार अपने साथी की बाइक मांग कर रात को कहीं जा रहा था और इसी दौरान रजौरा के समीप उसने अपना नियंत्रण खो दिया, जिसके बाद बाइक सड़क किनारे पेड़ से जा टकराई और घटनास्थल पर ही उसकी मौत हो गई। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और आगे की छानबीन में जुट गई है।
सर वो अथी अथी आठ साढ़े आठ बजे करीब हमको मिला जानकारी कि गाँव वाले जानकारी दिया कि वहाँ लाश पड़ा हुआ है कांटा के पास। हम लोग गए वहाँ। उसके बाद देखे पुलिस वाला अथी पुलिस अथी पुलिस सर भी आए हुए थे। हम लोग पहुँचे थे, हम लाश को चिन्हे थे। लाश मेरा है। सर वही लगता है कि गाड़ी गाछ में ठोक दिया है, अपने से ठोक दिया है। वो गाड़ी लेके जा रहा था किसी के मांग के, उसके बाद वो गाछ में टकरा गया था। Accident हो गया था सड़क दुर्घटना में, अपने आप गाड़ी में गाछ में ठोक दिया।
वहीं चौथी घटना नगर थाना क्षेत्र के ओवरब्रिज के पास की है, जहां दर्दनाक सड़क हादसे में एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसको आनन फानन में इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां युवक की इलाज के दौरान मौत हो गई। मृतक की पहचान समस्तीपुर जिले के महुआ सोनपुर निवासी सुनील कुमार मलिक के रूप में की गई है। बताया जा रहा है कि युवक सड़क पार कर रहा था और उसी दौरान किसी अज्ञात वाहन की चपेट में आने से घायल हो गया। फिर इलाज के दौरान युवक की मौत हो गई। तो वहीं मधुबनी में भी राजनगर थाना क्षेत्र के रांटी जेल गेट के निकट एक तेज रफ्तार ट्रक की चपेट में आने से युवक की मौत हो गई। वहीं ट्रक का ड्राइवर घटनास्थल से कुछ दूरी पर ट्रक छोड़कर फरार हो गया। घटना के बाद ग्रामीणों की भारी भीड़ इकट्ठा हो गई और आक्रोशित लोगों ने ट्रक पर पत्थर मार मार कर तोड़फोड़ की। बता दें कि ट्रक एचपी के गैस सिलेंडर से लदे थे। वहीं घटना की सूचना पाकर दलबल के साथ पुलिस मौके पर पहुंची।
Accident हुआ है मोटरसाइकिल का यही अभी जानकारी मिली है कि गैस से लदा हुआ ट्रक से Accident हो गया।
क्या हुआ?
उसमें तो एक है रांची के पासवान टोला के, उसी में किसी युवक की मृत्यु हो गई। पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
प्रशासन के तरफ से क्या दिया गया है राहत में?
पोस्टमार्टम होने के बाद जो है।
वहीं राजनगर थाने के एसएचओ अमृत कुमार ने लोगों को समझा बुझाकर शव को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल भेज दिया और ट्रक को जब्त कर लिया। Bureau report, Punjab Kesari TV.